इस वक्त की जो बड़ी खबर आ रही है वो है शिरी गंगन गर के जवाहर नगर से जहां दिन देहाडे आज सुबै एक महिला के गले में पहनी सोने की चैन पार हो गई एक निजी अस्पताल में दवा लेने आई महिला की टैंपू पर सवार तीन अग्यात महिलाओं ने सोने की चैन उड़ा ली जब तक महिला को इसका पता चलता उससे पहले ही अग्यात महिलाएं दूसरे टैंपू पर सवार होकर फरार हो गई गाम ढाबा जहलार में रहने वाली सुशीला जैन पतनी धरमचंद जैन नामक महिला आज सुभय अपने गाम से शिरिगंगन गर में दवा लेने के लिए पहुँची बस स्टैंड से उतरने के बाद वे टैंपू पर सवार होकर ज्वाहर नगर के लिए रवाना हुई इंद्रावाटिका के सामने वाली गली में सतीश जैन नामक उसका रिष्टिदार रहता है जब सुशीला बस स्टैंड से टैंपू पर सवार हुई तो उस समय टैंपू में तीन महिलाएं भी सवार थी इन में से दो महिलाओं ने सलवार सूट और एक महिला ने सैड़ी पैन रखी थी सुशिला जैन ने बताया कि रास्ते में उक्त महलाओं में से किसी ने उसके गले में पहनी सोने की चैन का हुक खोल दिया जिसका उसे पता नहीं चला हुक खोलने के बाद चैन कपड़ों में अटक गई इसे देखकर एक महिला ने उसे लटकी चैन को परस में डालने की सला दी इस पर शुशीला ने चैन को परस में डाल लिया इंद्रावाटिका के सामने सुशीला टैंपू से उतरी और अपने रिष्टेदारों के घर की तरफ रवाना हुई अभी वै कुछ दूरी पर पहुंची ही थी कि उसने परस संभाला तो उसके ओश उड़ गए क्यूंकि परस में सोने की चैन नहीं थी इस पर शुशीला ने शोर मचा दिया शोर सुनकर आस पाल स्लोग इकठा हो गए शुशीला ने जब लोगों को आप बीती बताई तो महलाओं की तलाश शुरू की लेकिन महलाओं का पता नहीं चल पाया कुछ देर बाद वही टैंपू फिर से वहां आ गया तो चालक से तीन महलाओं के बारे में पुछा इस पर चालक ने बताया कि तीनों महलाओं दूसरी टैंपू पर सवार होकर कहीं चली गई उधर घटना की जानकारी मिलते ही जवाहर नगर पुलिस मोके पर पहुँच गई पुलिस ने आस पास लगे CCTV कैमरों की फुटेज को खंगाला समाचार लिखे जाने तक इस संबन में मुकदमा दर्च नहीं हुआ था आजा तरीन खबरों के लिए फाइटर न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज अपडेट होते ही आपके फोन की घंटी बच जाए